नमस्कार, मैं छत्तीसगढ़ अखबार के यूट्यूब चैनल इंडिया-आजकल के स्टूडियो से सुनील कुमार आपके सामने एक अच्छी और एक बुरी खबर लेकर आया हूँ। बुरी खबर जाहिर है कि राजनीति की होगी, अच्छी खबर जाहिर है कि चिकित्सा विज्ञान की होगी। तो एक खबर मैं शुरुआत करता हूँ पटना से, बिहार से, जहाँ पर उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने लालू यादव पर एक हमला किया है। ये ठीक है कि बिहार में हमले कुछ ज़्यादा ओछे हो जाते हैं कभी-कभी, लेकिन ये तो एकदम ही परले दर्जे का है। एक बयान में उप मुख्यमंत्री भाजपा के हैं ये, सम्राट चौधरी ने कहा कि लालू यादव ने टिकटें बेची हैं। इससे अब एक बात ये तो साबित होती है कि लालू यादव की पार्टी की टिकटें खरीदने को लोग तैयार हैं, कुछ तो संभावना उसमें होगी जिसमें संभावना नहीं। जैसे मैं आपको बतलाऊं, रायपुर शहर में सफाई कर्मचारी की भर्ती के लिए कोई परीक्षा होगी, उसका पर्चा अगर बिकेगा तो उसका मतलब है कि सफाई कर्मचारी की नौकरी पाने के लिए लोग टूटे पड़ रहे हैं, तभी बिक रहा है पर्चा। लालू की याद, लालू यादव की पार्टी की अगर टिकट बिक रही है, जैसा कि बीजेपी के उप मुख्यमंत्री का बिहार में कहना है, उसका मतलब है कि लालू यादव की पार्टी में कुछ संभावनाएं लोगों को दिख रही होंगी, तभी तो पैसा दे के टिकट लेंगे। कोई फिल्म अगर अच्छी नहीं दिखती, हम अपने कॉलेज के समय में बॉबी फिल्म देखने गए तो ब्लैक में टिकट खरीद लेते थे, फिल्म अच्छी होने की उम्मीद थी इसलिए। उसी समय कोई सती सावित्री या महाबली कोई फिल्म आई होगी तो उसके लिए कोई ब्लैक नहीं हो रही थी टिकटें, लोगों को उम्मीद नहीं होगी उनके अच्छा होने की। तो खैर, सम्राट चौधरी ने यह कहा कि लालू यादव टिकटें बेच रहे हैं और अपने खुद के लिए उन्होंने अपनी बेटी से पहले किडनी ली, तब जाके उसको टिकट दी है।
ऐसे नेता हैं जो टिकट बेचने में माहिर खिलाड़ी है, और लालू जी तो अब अपनी बेटी तक को नहीं छोड़े, पहले किडनी लिए तब टिकट दिया। यही है लालू यादव जी का परिचय। जो व्यक्ति अपने बेटी तक को नहीं छोड़ता हो उसी का नाम है लालू प्रसाद।
लोग हक्का बक्का हैं उनके इस बयान के लिए। इससे घटिया बयान और क्या हो सकता है? थोड़ा ज़्यादा ही घटिया नहीं हो गया है? उत्तर भारत के हिंदी भाषी इलाकों में घटिया की लंबी परंपरा है, लेकिन इसने तो आम घटिया की भी खटिया खड़ी कर दी है। इतना घटिया है ये बयान। लालू यादव की बेटी जिन्होंने उनको किडनी दी है, शायद, शायद ये सिंगापुर की बात है, वहाँ से उन्होंने लगातार लालू यादव के साथ अपनी तस्वीरें पोस्ट की थी, अस्पताल की तस्वीरें पोस्ट की थी। हर बेटी अपने पिता को बहुत चाहती है। तकरीबन एक बेटी छत्तीसगढ़ में ऐसी भी हुई जिसने भाई के साथ मिलकर बाप को मार डाला कुछ दिन पहले। लेकिन हमने देखा है कि लालू यादव की बेटी कितने मोहब्बत से उनके साथ अपनी तस्वीरें पोस्ट करती थी। उसने बड़े हौसले के साथ किडनी दी, उसके बाद अस्पताल की दोनों की तस्वीरें आते रहीं। तब से लेकर लालू यादव अभी तक जेल में रहे, बाहर रहे, इलाज उनका चल रहा है, हौसले के साथ लड़ रहे हैं, जी रहे हैं। बेटी की किडनी से ये चल रहा है, लेकिन क्या बेटी को किडनी के एवज में कोई टिकट देते हैं? इससे घटिया क्या बात हो सकती है। लेकिन मैं इसमें बहुत ज़्यादा समय गंवाना नहीं चाहता। राजनीति में ऐसी घटिया बात कौन लोग कहते हैं आप जानते हैं, उसको जाने दीजिए। इससे बुरी बात और क्या होगी। खुद भाजपा के बिहार के नेता अपने डिप्टी चीफ मिनिस्टर सम्राट चौधरी को इस बयान के लिए कोस रहे हैं, उनकी भर्त्सना कर रहे हैं। बीजेपी के नेता अपनी ही पार्टी के डिप्टी सीएम के खिलाफ बयान दे रहे हैं वहाँ पे। खैर, मैं किडनी के बारे में पढ़ते पढ़ते मुझको अभी अमेरिका के boston के मैसाचुसेट्स हॉस्पिटल की एक खबर मिली है, जिसमें पैंसठ साल के एक आदमी को एक सुअर की किडनी लगाई गई है। पाँच साल पहले 2018 में इस आदमी को एक दूसरे इंसान की किडनी लगाई गई थी। कुछ अरसा उसने काम किया, उसके बाद समस्याएं बढ़ जाती हैं, समस्याएं हो गई, डायलिसिस पे काम चल रहा था। अब लग रहा था कि डायलिसिस भी जवाब दे रहा है, उसका भी असर नहीं हो रहा। तो वहाँ पर चिकित्सा वैज्ञानिकों ने एक काम किया, उन्होंने वहाँ पर एक सुअर लिया, उस सुअर के कुछ एक जीन्स जो हैं उसकी एडिटिंग की, जेनेटिक एडिटिंग इसको कहते हैं। जेनेटिक एडिटिंग करके उस सुअर के शरीर में ऐसा फेरबदल किया कि उसके शरीर का कोई हिस्सा इंसान के शरीर में लगाया जाए तो इंसान का शरीर उसको तुरंत ही रिजेक्ट ना कर दे, उसको बर्दाश्त कर सके इंसान का शरीर। ऐसा जेनेटिक मॉडिफिकेशन, जेनेटिक एडिटिंग सुअर की की गई, पहला। दूसरा, उसमें इंसान के कुछ जीन्स डाले गए और उसके कुछ अरसा बाद उस सुअर की किडनी निकालकर, उस सुअर की किडनी निकालकर किडनी के इस मरीज को लगाई गई। अभी 16 तारीख को लगाई गई है। 16 तारीख को लगाने के बाद से अभी तक ये मरीज बड़ी रफ्तार से रिकवर कर रहा है, बड़ी रफ्तार से इसकी हालत सुधर रही है। डॉक्टर जो जिन्होंने इसका ऑपरेशन किया है, जो अस्पताल में देख रेख कर रहे हैं, बहुत संतुष्ट और खुश हैं। जितने तरह की जांच इसकी हुई है उन सभी जांचों में इसको पूरी तरह से फिट पाया गया है अभी। यानी सुअर की किडनी इस आदमी के शरीर में इंसानी किडनी के मुकाबले ज़्यादा कामयाब अभी दिख रही है एक हफ्ते के भीतर। आगे क्या होता है ये देखने की बात है। अब ये कोशिश बहुत समय से चल रही है। ये जेनो ट्रांसप्लांटेशन कहलाता है, जब जानवर के शरीर का कोई हिस्सा इंसान के शरीर में लगाया जाए। सुअर का दिल, हार्ट भी लगाया गया था इंसानों को, वो कामयाब नहीं हो पाया था। सुअर का लीवर कई जगह लगाया गया है। इस हफ्ते शायद कल ही चीन में एक इंसान को सुअर का लीवर लगाया गया है। अमेरिका में भी ऐसा लगाया गया है सुअर का लीवर पहले। सुअर की किडनी भी लगाई गई है वहाँ इंसानों को पहले, लेकिन वो ब्रेन डेड इंसानों को लगाई गई है, जिनका शरीर काम कर रहा था, धड़कन काम कर रही थी, दिमाग काम नहीं कर रहा था, ब्रेन डेड हो गए थे, उनके शरीर से और कोई उम्मीद नहीं थी। घर वालों की इजाज़त लेके, सरकार के कानून के सब की इजाज़त लेकर ये जेनो ट्रांसप्लांटेशन ये किया गया था। सुअर की किडनी पहले भी लगाई गई थी इंसानों में, लेकिन कामयाब नहीं हुई थी। तो अब इससे एक सबक लिया गया, उसकी जीन एडिटिंग की गई, जेनेटिक एडिटिंग की गई और ऐसे फेरबदल किए गए ताकि उसके शरीर का हिस्सा निकाल के इंसान में लगाएं तो इंसान का शरीर इसको एक फॉरेन बॉडी, विदेशी सामान मानकर, विदेशी हिस्सा अंग मानकर इसको तुरंत ही रिजेक्ट न कर दे। तो हुआ, इस बार कामयाबी होते दिख रही है, अभी तक तो अच्छी कामयाबी दिख रही है। डॉक्टर, मरीज सब लोग बड़े खुश हैं अभी तक। अब अमेरिका की अगर हम बात करें तो वहाँ वहाँ का आंकड़ा मैं आपको बतलाता हूँ। अमेरिका में नब्बे हजार मरीजों को किडनी की ज़रूरत पड़ती है हर साल वहाँ पर, और किडनी के इंतज़ार में खड़े खड़े कतार में लगे हुए लोग तीन हज़ार से ज़्यादा लोग हर बरस मर जाते हैं, किडनी नहीं मिल पाती है। अभी वहाँ पर एक लाख से ज़्यादा लोग देश भर की जो वेटिंग लिस्ट है ट्रांसप्लांट के लिए उसमें लगे हुए हैं। तीन हज़ार लोग कतार में खड़े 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 नहीं रहते, रजिस्टर पे रहते हैं, हर बरस मर जाते हैं। ऐसे में ये एक बड़ा काम हुआ है ये। अगर जानवरों के हिस्से निकालकर इंसानों में लगाए जाएंगे तो जानवर तो वहाँ सुअर पालने के जो पिगरीज जो हैं, जिनको गोश्त के लिए सुअर पाले जाते हैं, वो वहाँ पे लाखों हैं अमेरिका में। वहाँ सुअर का गोश्त बड़ा आम है। और एक दिलचस्प बात आपको बतलाता हूँ मैं मैं इसको देख रहा था अभी, इस अस्पताल की रिपोर्ट को देख रहा था, तो जिस डॉक्टर ने पहली बार सुअर का दिल इंसानों में लगाया था, ब्रेन डेड लोग थे उनमें लगाया था, बड़े मुश्किल से कानूनी इजाज़त मिलती है इसकी, ये प्रयोग के स्तर पे है अभी। उस डॉक्टर ने भी खुशी जाहिर की है अभी इस कामयाबी के ऊपर। मुस्लिम डॉक्टर है। मुस्लिमों के बीच में एक धार्मिक मान्यता ये है कि सुअर को सबसे गंदा जानवर माना जाता है, हराम माना जाता है सुअर का गोश्त। लेकिन अमेरिका में एक मुस्लिम डॉक्टर मोहिउद्दीन, डॉक्टर मोहिउद्दीन, उन्होंने इसको, इस कामयाबी के ऊपर खुशी जाहिर की है। मुझको लगता है चलिए कोई तो ऐसे हैं धार्मिक कट्टर मान्यताओं से ऊपर निकल रहे हैं, इंसान की ज़िंदगी बचाने से ज़्यादा बड़ा और कोई धर्म नहीं होता। और उन्होंने इस पे खुशी जाहिर की है कि सुअर की जेनेटिकली मॉडिफाइड किडनी किस तरह इंसान को लगी है। दो बातें हो गई अलग अलग, पटना की राजनीति की बात हो गई किडनी की, अब मैं सुअर की किडनी इंसान को लगी इस पे आ गया। अब मैं अपने पे आता हूँ। मैं बार बार इस बात को लिखता हूँ कि इंसान इस धरती के सबसे घटिया जानवर हैं। जानवर से बुरा मत मानिएगा, धरती पे जितने प्राणी हैं उनको कहीं ना कहीं जानवर ही कहा जाता है। इंसान को कहा जाता है कि ह्यूमंस आर सोशल एनिमल्स, मनुष्य सामाजिक प्राणी है कहा जाता है। अब इंसान को जब गाली देनी रहती है, किसी को सबसे भद्दी सबसे गंदी गाली देनी रहती है, तो कहीं कुत्ता कहते हैं उसको, कहीं सुअर कहते हैं, कहीं सांप कहते हैं, कहीं बिच्छू कहते हैं, इसी तरह की गालियां उसको देते हैं। जो सबसे मेहनत कश है जानवरों में, जो इंसानों के काम आते हैं, गधा, उसको मूर्खता मान लेते हैं। ये इतना मूर्ख है कि हमको काटता भी नहीं है, ये इतना मूर्ख है कि हमको लात भी नहीं मारता, ये इतना मूर्ख है कि इसके ऊपर हम जितना भी वजन लादते हैं ये लेके चले जाता है। ये धोबी की गधे की तरह ये कपड़े के गट्ठे लाद के, सिल बट्टे लाद के, कुछ भी लाद के ये चले जाता है। और तो और जो गधा घोड़ा का मिला जैसा जो खच्चर रहता है वो पहाड़ों पे तीर्थयात्रियों को भी ऊपर ले जाता है। उसको गाली बना लेते हैं, हमारे यहाँ गधा कहते हैं उसको।
किसी को बद्दुआ देनी रहती है, कुत्ते की मौत मरेगा कहते हैं। कोई धोखा दे तो उसको आस्तीन का सांप कहते हैं, और किसी को गंदा कहना हो तो उसको सुअर कहते हैं हमारे यहाँ। ये सुअर जैसा काम मत करो। अब मैं सोच रहा हूँ कि हिंदुस्तान में जहाँ पर भयानक कमी है किडनी की, कोई देने को तैयार नहीं होते हैं, खरीद नहीं सकते आप, कानून ऐसा है। हालांकि अभी मैंने सुना है कि म्यांमार से आने वाले जिन रोहिंग्या मुसलमानों को यहाँ नागरिकता देने का विरोध चल रहा है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट को लिख कर दिया है कि इनको यहाँ नागरिकता पाने का कोई हक नहीं है, म्यांमार के रोहिंग्या मुस्लिमों को। मुझको अभी पता लगा है कि उनकी किडनी खरीदने का एक कारोबार चल रहा है, खबरें हैं ऐसी, म्यांमार के रोहिंग्या मुसलमानों की किडनी खरीदने का। जब किसी की किडनी लेनी रहती है, खून लेना रहता है, तो फिर कोई दलित, आदिवासी, बामन, बनिया नहीं रह जाते, हिंदू मुस्लिम भी नहीं रह जाते। किसी मुस्लिम से भी किडनी मिल जाए तो ले लेंगे हिंदू, किसी हिंदू की किडनी मिल जाए तो मुसलमान ले लेंगे। कोई धार्मिक भेदभाव नहीं रहता जब जान बचाने की नौबत आती है तो। जान लेने की नौबत लेके क्यों आते हैं लोग धर्म और मजहब के नाम पर? खैर, हिंदुस्तान की बात मैं सोच रहा हूँ कि हिंदुस्तान में जिन लोगों को किडनी की ज़रूरत है, लाखों ऐसे लोग हैं जो डायलिसिस पे चल रहे हैं। यहाँ पे आबादी बहुत बड़ी है, अमेरिका के मुकाबले बहुत बड़ी आबादी है। किडनी खराब है, डायलिसिस पे जिंदा हैं, किडनी ट्रांसप्लांट की ज़रूरत है, घर वाले देने को या तो तैयार नहीं है या किसी की किडनी लेने की हालत नहीं है, परिवार में कोई इतने नौजवान स्वस्थ नहीं है कि किडनी दे सकें, तो लोग किडनी खरीदना चाहते हैं, खरीद भी लेते हैं। बड़ा लंबा चौड़ा कानूनी कार्रवाई करनी पड़ती है, बहुत सारे कागजात लगते हैं, खरीद लेते हैं धोखा दे के कानून को। बहुत सारे अस्पताल ऐसे हैं जो गैरकानूनी तरीके से किडनी ट्रांसप्लांट करते हैं, हिंदुस्तान में करते हैं, श्रीलंका में करते हैं, कई जगहों पे करते हैं। जाते हैं लोग वहाँ से ट्रांसप्लांट करा के आते हैं, डोनर को भी ले जाते हैं, वहाँ से ट्रांसप्लांट करवा के आते हैं। अब अगर मान लीजिए यहाँ सुअर की किडनी लगे लगने लगे इंसानों को तो क्या होगा? जो टेक्नोलॉजी अमेरिका में आज इस्तेमाल हो रही है, आज नहीं तो पाँच साल दस साल बाद यहाँ होने लगेगी। तो जो सुअर की किडनी लगाकर हमारे आपके बीच घूमेंगे, जिंदा हैं इसलिए, क्या होगा उनका जब वो गाली सुनेंगे कि तुम सुअर जैसी हरकत मत करो, सुअर कहीं के, तो कैसा लगेगा उनको? उनके भीतर भी तो एक सुअर का हिस्सा है, वो भी आधा इंसान आधा सुअर रह गए हैं। सुअर वाला हिस्सा छोटा है लेकिन है तो सही। कैसा लगेगा उनको ये गाली सुन के?
कल परसों किसी ने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया है कि हिंदुस्तान के सैकड़ों हजारों बरस पहले के किसी एक पौराणिक कहानी में लिखा हुआ है कि अगर मजबूरी हो जाए, भूख से मरने के बजाय कुत्ते की अतड़ियाँ निकाल के पका के खा लो। कल परसों किसी ने पोस्ट किया है सोशल मीडिया पर, बहुत बार पहले भी देखा है मैंने। तो जब जान बचाने की नौबत आती है तो कुत्ता भी खा लो। वैदिक काल में गाय बैल इनका मांस खाया जाता था, इनकी बलि दी जाती थी, बहुत जगहों पे है। अब सुअर की किडनी अगर इंसान के शरीर में आ गई तो क्या हिंदी भाषा से, हिंदुस्तान की दूसरी भाषाओं और बोलियों से सुअर नाम की गाली को थोड़ा कम किया जाएगा? और यह भी हो सकता है कल के दिन गधे के शरीर का कोई हिस्सा लगने लगे इंसानों में। आपको पता है अभी भी अफ्रीका के कई देशों में गधों की कमी होने लगी। गधों की खाल जो है उससे चीन में कोई एक ऐसी दवाई बनाई जाती है कि पूरी दुनिया से गधों को मार मार कर उनकी खाल की तस्करी चीन हो रही है। वहाँ उससे दवाई बन रही है, उस दवाई को इंसान खा रहे हैं। गधा को गाली बना दिए हैं, लेकिन उसकी चमड़ी से बनी हुई दवाई को खा रहे हैं इंसान। जहाँ अपनी जान बचानी हो, अपने बदन की ताकत बढ़ानी हो, अपना इलाज करना हो तो जानवर ठीक है, नहीं तो वो गाली है। तो मैं तीन अलग-अलग चीज़ों को आपके सामने रख रहा हूँ। एक नेता ने दूसरे नेता को गाली बकने के लिए अपनी बेटी की किडनी खरीदने की बात कही टिकट के एवज में। आप तय कीजिए ऐसे नेता का क्या करना चाहिए। चिकित्सा वैज्ञानिकों ने एक सुअर की किडनी इंसान में लगा दी और ये इंसान के शरीर में बढ़िया काम कर रही है अभी, बहुत अच्छा, सेहत अच्छी है, सुधरती जा रही है ऑपरेशन बाद की सेहत। अब मैं आपको एक छोटी सी तीसरी मैंने घटना ये बतलाई आपको कि हिंदुस्तान में किस तरह से सुअर को एक गाली माना जाता है। अमेरिका में नहीं माना जाता। अमेरिका में बच्चों की जो गुल्लक रहती है वो सुअर के आकार की रहती है, उसको पिगी बैंक कहते हैं, पिगी बैंक। अमेरिका की बहुत सारी ऐसी कार्टून फिल्में रहती हैं जिसमें पिगलेट रहते हैं, सुअर के जो बच्चे रहते हैं छोटे-छोटे वो रहते हैं कार्टून फिल्मों में। सुअर को ऐसा बुरा नहीं मानते हैं वहाँ पर, क्योंकि खाते हैं वो लोग दूसरे मांस जैसे कई तरह के हैं, वैसा ही सुअर है, तो उसको बुरा नहीं मानते हैं, उसको गाली नहीं मानते हैं। हम लोग गाली मानते हैं। मेरा ख्याल है जो लोग गाली मानते हैं उनको सुअर की किडनी लीवर नहीं लेना चाहिए। जब यहाँ चालू हो जाएगा तो भी आप गाली देते रहो पहले, तब तक दूसरे लोग जो गाली नहीं देते हैं उनको ये मिल जाएगा। अब मैं आपको एक दूसरी कहानी बताता हूँ।
चिकित्सा विज्ञान की कहा प्लॉट पर, चिकित्सा विज्ञान के कथानक पर क्राइम थ्रिलर, अपराध कथाएँ लिखने वाले रॉबिन कुक नाम के एक लेखक थे, अब शायद नहीं रह गए होंगे। मैंने उनकी लिखी हुई तकरीबन तमाम अंग्रेज़ी उपन्यास पढ़े हैं। आपको बतला दूँ, अंग्रेज़ी भाषा को सीखने का ये मेरा अपना एक अनोखा तरीका था। जो सरल हिंदी वाली जो पॉपुलर लोकप्रिय उपन्यास रहती थी, साहित्यिक नहीं, साधारण, उनको पढ़ता था मैं, उससे मुझको भाषा सीखने में मदद मिलती थी। रॉबिन कुक की एक ऐसी ही उपन्यास थी जिसमें एक टापू पर चिंपांजी या लंगूर इनकी कोई एक नस्ल रहती थी। उस नस्ल के एक किसी प्राणी को पकड़कर उसमें ट्रांसप्लांट जिसको चाहिए, जिसको किडनी लगवाना है, लिवर ट्रांसप्लांट चाहिए, ऐसे लोगों के बदन के जीन्स इन चिंपांजी या लंगूर के बदन में जेनेटिक मॉडिफिकेशन के लिए डाले जाते थे इनके जीन्स, ताकि वो लंगूर या वो चिंपांजी इस इंसान के लिए बदन लेने के लिए वो तैयार हो जाए, जेनेटिकली मॉडिफाई हो जाए वो। ये बात उपन्यास बता रहा हूँ मैं आपको 25 साल से ज़्यादा पहले की। 25 साल से ज़्यादा पहले एक विज्ञान कथा लेखक ने ये कल्पना की थी और उस टापू पे ऐसे ही जानवर पाले जाते थे जिनमें रेडियो कॉलर लगा दी जाती थी। जब ट्रांसप्लांट की ज़रूरत आ जाती थी मरीज को तो उस टापू पे पहुंचता था। वहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय स्तर का ट्रांसप्लांट सेंटर, मेडिकल हॉस्पिटल चलता था। वहाँ वो पेशेंट भर्ती होता था। बहुत जो अरबपति खरबपति रहते हैं उनके लिए था ये। फिर उस जानवर को, उनके नाम का जो जानवर था उसको पकड़ के लाया जाता था। फिर उसके बदन से वो किडनी, लीवर उसको निकाला जाता था और फिर इनको ट्रांसप्लांट किया जाता था। तो इनका बदन रिजेक्ट नहीं करता था उसको, क्योंकि उस चिंपांजी के बदन में इस इंसान के जीन्स का, का कुछ हिस्सा कुछ अरसे से, महीनों से या कुछ वर्षों से काम कर रहा था, वो जेनेटिकली मॉडिफाई हो गए थे। ये मैं अभी आपके सामने बोलना शुरू किया मैंने, तब जाके मुझको ध्यान आया कि 25 साल से पहले ये उपन्यास मैं पढ़ चुका हूँ, रॉबिन कुक की, नाम मुझको भी याद नहीं आ रहा है, कई लोगों को याद आ जाएगा। तो विज्ञान कथा लेखक जो है, जो कल्पना करते हैं आगे जाके किस तरह से सही साबित होती है, ये देखिए आप।
अब हिंदुस्तान के लोगों को देखना है कि दूसरे जानवरों के बदन का हिस्सा लगवा के वो जिंदा रहना चाहेंगे कि इसके बिना इसके खिलाफ वो मरने के लिए तैयार रहेंगे। चलिए इस बारे में सोचिएगा आप। लालू के बारे में जो बयान दिया है भाजपा के डिप्टी सीएम ने, उसको भी सोचिएगा। जो अमरीकी चिकित्सा वैज्ञानिकों ने किया है वो भी सोचिएगा। आप अगर किसी को सुअर की गाली देते हैं तो याद रखिएगा, पूरी दुनिया में ये पाया गया है कि इंसान के लिए बदन देने को सबसे अच्छा प्राणी सुअर है। सुअर के बदन के अलग-अलग हिस्से इंसान के बदन के सबसे करीब हैं। आगे जाके मुझको आपको किसी को भी ट्रांसप्लांट की ज़रूरत पड़ेगी, हो सकता है हमको किसी जानवर के पास जाना पड़े कि जानवर भाई, सुअर भैया, एक किडनी दे देते ज़रा। तो थोड़ा आज से भी गाली देना बंद कर दीजिए ऐसे प्राणियों को। फिर मिलते हैं। अगर आपको हमारी बातचीत अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन की बटन दबाइएगा ताकि आपको एक संदेश आ जाएगा। लाइक कीजिएगा, इसके लिंक अपने दोस्तों को ज़रूर भेजिएगा, जिसका भी आपको लगता है जिनको दिलचस्पी होगी उनको भेजिएगा। और कमेंट कीजिएगा कमेंट बॉक्स में, आपकी बातों से हम बहुत कुछ सीखते हैं। एक छोटी सी नसीहत चलते चलते, चूंकि सेहत की इतनी सारी बात हुई है, बीड़ी, सिगरेट, तमाकू, गुटखा कुछ भी अगर आप खाते हैं जिसमें तमाकू रहता है, खाते हैं, पीते हैं, धुआं उड़ाते हैं, तो ध्यान रखिएगा, जितना आपको तमाकू खाने या पीने का शौक़ है उससे ज़्यादा शौकीन कैंसर है। वो थोड़ा पीछे, तमाकू के कुछ किलोमीटर पीछे, कुछ महीने पीछे चल के आता ही है, आता ही है, देख लेता है कि आपका शौक़ जारी है। उसके बाद वहीं से व्हाट्सएप पे यमराज को खबर कर देता है और लोकेशन भेज देता है, गूगल लोकेशन आपके घर से। तो यमराज आगे पीछे आपके यहाँ पहुँचता है। आगे आप बहुत समझदार हैं, मैं क्या बोलूँ, मैं आपकी लोकेशन डिस्क्लोज़ करना नहीं चाहता। सोच लीजिए, इन चीज़ों को छोड़ दीजिए, वरना कैंसर आपकी गूगल लोकेशन यमराज को भेजता ही है। फिर मिलेंगे।